हलो एवरिवन सो कैसे हैं आप सभी उमीद करते हैं बहुत ही अच्छे हों कि तो हमने अभी तक क्या-क्या पढ़ा प्रॉबैबिलिटी में तो आपने देखा होगा सबसे पहले हमने क्या पढ़ा तो हमने इंट्रो क्लास पढ़ा और इसमें कुछ टर्म्स को हमने समझा फिर सकेंड क्लास में हमने क्या पढ़ा तो हमने डिसकस किया अवाउट डिफरेंट सेंपल स्पेस जब कोई रेंडम एक्सपेरिमेंट दिया रहे है एक्जांपल सपोर्स कि यह कि अगर एक कोई को इसकुंस किया और किस बैच थे बैसिकली ऑन्द सिंपल फॉर्मूला जो दिया हुआ था उसी फॉर्मूला पर बैस थे वहाँ पे कोई एक event दे दिया जाता था और हमसे पूछा जाता था कि वाई साथ इस event के होने का probability क्या है ये बताओ आज हम लोग थोड़ा एक level उपर पढ़ने वाले आप पूछोगे सर है क्या तो यहाँ पे हम लोगों को एक event का probability नहीं पूछा जाएगा यहाँ पे एक से जाएदा event का probability पूछा जाएगा अब कहानी इतने पे खतम नहीं होता मतलब हम जो last class में event e को मानते थे अब यहाँ पे event e के साथ साथ कोई दूसरा event मानना होगा फिर e का probability निकालना होगा और दूसरा event हम लोग माननेंगे उसका probability निकालना होगा तो यहाँ पे basic आप बोल सकते हो कि addition theorem है इसका मतलब एक से जाएदा probability निकाला जा रहा होगा और उनको add करके कोई combined probability निकाला जा रहा होगा clear रहे ना? अगर मैं आपसे पूछओ कि भाई साहँ आप मेरे को सिर्फ इतना बताई addition theorem बोलने से मतलब आप क्या समझ रहे हो अगर probability में addition theorem कहीं पे लिखा है तो आप क्या conclude कर सकते हो तो आप क्या बोलोगे? कि सर यहाँ पे कुछ ऐसा हो रहा होगा कि यहाँ पे कोई दो probability निकाला जा रहा होगा उनको add करके, combine करके कोई probability final वाला निकाला जा रहा होगा बस वही चीज है ध्यान से देखें यहाँ पे formula निकाला रिया है P A union B अब आपको याद रखना है यहाँ पे A union B बोलने का मतलब क्या होता है? P probability of A और B मैंने आपको union में बताया था जब हम लोग state को discuss कर रहते हैं कि union में हम सभी को probability देते हैं, कुछ भी आजा है clear है ना? तो probability of A union B बोलने का मतलब क्या? probability of A और B is equal to क्या हो जाएगा? probability of A plus probability of B अगर हम से पूछा जाए, probability of A और B इसका value बताये A और B का probability बताये तो हम क्या बोलें है? probability of A plus probability of B लेकिन यह यहाँ पर एक और case है जाएगा पर क्या क्या जाएगा? probability of A और B क्या हो जाएगा? A और B का probability क्या हो जाएगा? probability of A plus probability of B minus probability of A and B A intersection B बोलने का मतलब क्या होता है end आप बोल सकते हो मतलब A और B में जो common होगा उसका probability हम लोग निकाल के A और B वाली probability से माइनस करते हैं थोड़ा सा हौच होच होगा लेकिन इसी के लिए मैंने आपके आपी के लिए यहां पर एक question को लिखाया और इस question के तुरू आईए पूप कि आपको दोनों concept समझ में आ जाएगा फिर से एक बार समझे addition theorem basically बोलने का मतलब क्या जहां पर दो से अधिक का combined probability निकालने बोला बोला जाए तो आप देखें क्या बुटा जाएगा probability of A और B A और B का probability आपसे पुछा जारा है तो basically formula क्या है probability of A और plus probability of B लेकिं यह formula क्या लिका हुआ है यहां पर पढ़ो हुच्छोली exclusive set इसका मतलब क्या हुआ कि जहां पर A और B जो event A है और जो event B है उसमें कोई common number या common outcome नहीं है दोनों के बेश कोई ऐसा पंगा नहीं फच रहा दोनों के बेश दोनों का इसको पिड़दब क्लियर है जब आप A के event को लिखोगे तो उसमें B का कोई event नहीं आएगा और अब जब B का event या outcome को लिखोगे तो उसमें कोई A का event या outcome नहीं आएगा तो उसको हम लोग बोलेंगे mutually exclusive state मैंने यहाँ पर जिखा mutually exclusive outcomes आपने यहाँ पर करेंगे clear दे ला लेकिन अगर गलती से पंगा फर्स जाए जब हम लोग A के चार्ट को तयार कर रहे है और B के चार्ट को तयार कर रहे है कुछ ऐसा element आ जा रहा है जो A में B और B में आ भी है जैसे ही आपको common दिख जाए तब आपको वो formula apply नहीं करना तब आपको क्या करना है probability of A पहले आप A का probability निकालेगा कि plus probability of B minus probability of A intersection P जो जितना भी element A और B में common आ रहा है उसका probability निकाल दिख आप total में minus करेंगे प्रिया रहा है आप याद करो जब हम लोग formula पढ़ते थे basically ये derive का कहा से हुआ है जो हम लोग state theory में इस formula पढ़ते थे कि number of element in A union B is equal to number of element in A plus number of element in B minus number of element in A intersection B इसी को हम लोग क्या करेंगा अगर sample space से divide कर दे यह कि probability बन जाएगा तो ये किसका probability हो जाएगा probability of A union B is equal to इसको sample space से divide करें क्या हो जाएगा probability of A इसी तरह इसको divide करें तो दोनों साइड आप क्या करें सिर्फ sample space से S से divide कर दे रहे हैं तो ये क्या बन गाएगा P A plus P B minus P A intersection B तो आपको overload दिमार के नेटेंडर जैसे ही आप question को बनाऊए और अच्छे से player होते जाएगा अब question पर आते हैं और practically ही आप लोग समझते हैं जिससे ये concept पूरी तरीके से player हो जाएगा ये even आपके exercise का question है question number 18 type 2 में है तो उस ही question को मैंने लेका दियान से देखिए क्या बोला जा रहा है अब bag content 30 balls numbered from 1 to 30 कोई एक bag है और उस bag में क्या है total 30 ball है जिसमें number किया लिया है हर इक ball में number किया लिया है जो number किया बोल किया है एक ball में one फिर दूसरे ball में two फिर तीसरे ball में three फिर चोते ball में isi तरीके से 30 ball को number कर लिया गया अब आगे बोला जा रहा है one is to be drawn at random अब उस 30 ये कोई bag है इसमे basically क्या है बॉल पर numbering किया गया अब बॉल है कुछ ऐसे है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इसी तरीके से 30 बॉल पर numbering करके डाल दिया गया है अब बोला जा रहा है कि भाई साब एक बॉल को हम निकाल रहे हैं तो जब एक बॉल को आप निकालेगा तो sample space तुरंट आपको क्या समझ में आना चाहिए कि sample space क्या हो जाएगा तो यहाँ पर क्या हो सकता है sample space में हो सकता है कि हम जो बॉल निकाले हैं वहाँ पर one numbering किया गया हो यह भी तो सकता है कि उसमें 1 नहीं 2 numbering किया गया हो यह भी तो सकता है कि उसमें 2 नहीं 3 numbering किया गया हो तो टोटल आउटकम्स में आप से पुछू कि क्या क्या हो सकता है जब एक बॉल को निकाला जा रहा है तो आप क्या बोलेंगे कि सर्थ हो सकता है कि 1 आया हो उस बॉल पे जो नम्बरी क्या गया हो 1 हो, हो सकता है कि 2 हो हो सकता हो कि 3 हो, हो सकता हो कि 4 हो हो सकता हो कि 5 हो, 6 हो, 7 हो, 8 हो, 9 हो, 10 हो, 11 हो, 12 हो, 13 हो, 14 हो, 15 हो, 16 हो, 17 हो, 18 हो, 90 हो, 20 हो, 21 हो, 22 हो, 23 हो, 24 हो, 25 हो, 26 हो, 27 हो, 28 हो, 29 हो और 30 हो तो basically sample space को यह होता है all possible outcomes of our random experiment तो जब आप यहां से एक ball को निकालोगे तो what are the different possible outcomes different possible outcomes में तो यह ही आ सकता है clear है ना तो यह तो 1 से लेके 30 तर कुछ भी आ सकता है तो sample space का यह सारा part हो गया clear है ना अब आप question को दियान से संदो question में आप से क्या पूछा जादा है अगर आपको question पूछा जाता find the probability of getting a ball find the probability of getting a number which is a multiple of 5 आप से कोई question पूछा जाता find the probability आप से question पूछ लिया जाता कि पताईए find the probability that it is a multiple of 5 जब एक ball निकाला जा रहा है तो वो 5 का multiple में से कोई number आएगा इसका कितना probability आप ये बताओ तो आप क्या करोगे कि सर जी यहाँ पर sample space दिया हुआ है आप मेरे को 5 का multiple आने का बात पूछा गया है उस question में पूछा गया है कि 5 के multiple आने का कितना probability है तो आगर मैं favorable event event e मानू event कोई e है जो की है multiple of 5 तो आप खुल बताओ favorable event e में क्या क्या favorable event e के list में क्या क्या आजया है तो आप देखोगे कि sample space में ऐसा कौन-कौन सा number है जो कि 5 के individual है वही basic लिए आने से मेरा question पूछा हो सकता है तो आप देखेंगे 5, 10, 15 20 25 30 अगर यही सारा आ जाया है तो question फिर जो पूछा जा रहा है किसका पूछा जा रहा है बात बन जायेगा तो favorable event के list में यह सारे element को लिखेंगे अब लोग अब probability निकाल लेंगे basically probability क्या हो जाएगा probability of event e is equal to number of event in favorable outcome that is number of event कितना है जान से देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 total 6 है divided by number of total element in sample space कितने total element या total event sample space में तो 30 तो 6 by 30 that is equal to 1 by 4 clear है नो यह value आ गया अब कोई दूसरा question पूछा जाता कि why सब multiple of 7 आएगा जब एक ball को निकाला जा रहा है तो इसका कितना probability है आप यह बता हो तो यहाँ पे फिर हम लोग कोई एक और event मांगते है even even क्या है multiple of 7 आप मेरे को बताओ कि favorable event even के list में क्या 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 आ जाएगा जिसके आने से question को थोड़ा सा help मिलेगा तो आप बोलोगे कि sir अगर ball निकाले से 7 आ जाए 14 आ जाए 21 आ जाए 28 आ जाए तो question को help मिलेगा और इसमें से कोई भी ऐसा number आएगा तो question में जो पूछा जाएगा उसको help नहीं मिलेगा तो question को favor क्या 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 कर रहा है क्या क्या आने से question को थोड़ा से help मिल रहा है तो 7, 14, 21, 28 अब आप मेरे को बताओ कि probability of even क्या हो जाएगा तो आप बोलोगे कि sir number of event in favorable outcome कितना है 4 by total number of element in sample space कितना है 4 by 30 that is 2 by 15 ये probability हो गया तो अगर ये पूछा लाथा तो ये question हो जाता type 1 का जहाँ पर simple basically हम लोगों को एक event का probability निकालने दिया जा रहा था लेकिन आप ध्यान से देखो अब आपको जो पढ़ना है वो किस type का question है यहाँ पर आप देखेंगे find the probability यहाँ तक तो बात सही है type 1 में भी यहाँ तक रहता था लेकिन आगे देखिए that it is a multiple of 5 और 7 जहाँ से देखना है अब आपको ये नहीं पूछ रहा है भाईसा 5 का element होगा multiple होगा इसका probability आप बताओ 7 का multiple होगा इसका probability आप बताओ यहाँ पूछा जा रहा है वो या तो 5 का multiple है या तो 7 का multiple हो दोनों को consider कर रहा है दो event हो गया है पहला event किसको लिया है 5 के multiple को और 7 के multiple को दूसरा event बताओ तो यहाँ पर बोल रहा है या तो वो 5 का multiple हो या तो 7 का multiple हो इसका कितना probability है यह बताई तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं दो event हम लोगों को मानना होगा एक event हम लोग e मानेंगे that is multiple of 5 और दूसरे event को हम लोग e 1 मानेंगे आप चाहे तो a और b भी मान सकते हैं कुछ भी मान सकते हैं तो e 1 हम लोग मान लेते हैं इसका कितना probability है यह पूछा है तो हमने क्या पड़ा है अगर दो अलग-अलग event का पूछा जाए तो हम लोगो को क्या करना है पहले event का probability निकालना है प्लस दूसरे इवेंट का probability निकाल के दोनों को add करते ना है तो combine probability निकल जाया या probability of multiple probability of those numbers which are multiple of 5 and 5 और 7 clear रहे ना तो यहां पे आप क्यां से समझो same error इस question को अब मैं आप मिटा दूँँ देखे अब यह question क्या हो गया first का answer हो जाएगा कैसे होगा ज्यान से देखो सबसे पहले आपने क्या माना एक event e को माना e क्या माना कि multiple of 5 है तो pe का value कितना आ गया 1 by 5 इसी तरीके से आपने pe1 निकाल गया वो क्या आ रहे है 2 by 15 अब आप थूड़ा सा समझेंगे क्या हो जाएगा probability of e or e1 इसका मतलब क्या हो गया और का मतलब e union होता है probability of e union e1 इसका value क्या हो जाएगा तो मैंने आपको दो formula बताया pa plus pb तो आप देखे कम क्या formula apply करना है आप ध्यान से देखो favorable list of e और फिर ध्यान से देखो favorable list of e1 क्या कोई ऐसा element है जो की e में भी आ रहा है और जो की e1 में भी आ रहा है क्या कोई a assignment common है तो आप बोलोगे नहीं सरक कोई a assignment ही है जो दोनों में आ रहा है इसका मतलब यह कौन सा case हो गया यह mutually exclusive event हो गया या mutually exclusive का case हो गया जहां पर p a और p b अलग है कोई assignment नहीं आ रहा है common है जो जिसको में इसके probability में भी value आ गया और इसके probability में भी value आ गया तो simply हम कौन सा formula apply करेंगे फर्स्ट वाला तो यहाँ पर क्या हो जाएगा p e or e1 is equal to p probability of event e plus probability of event e1 अब आप में बताओ probability of event e इसका value कितना है तो आप बोलेंगे 1 by 5 probability of event e1 इसका value कितना है तो आप बोलेंगे 2 by 15 add करेंगे तो answer क्या जाएगा 5 by 15 that is 1 by 3 clear है I hope आप थोड़ा सा समझ पाया हो कुछ नहीं आप अगर 40% पर समझ जाएगे तो मेरे यह बहुत ही आसान हो जाए मैंने सिर्फ अभी आपको यह समझाने का सबसे पहले जो कोशन दिया जा रहा था और अभी जो addition theorem के अंदर कोशन दिया जा रहा है दोनों में basically अगर चाहां पर simply हम देखते हैं कि 5 का क्या क्या multiple है और फिर value निकाल देते हैं उसी तरह से एगर 7 का पूछा जाता कि 7 का multiple है इसका कितना probability है यह बताए तो हम देखते कि favorable list में क्या क्या आ रहा है probability of being multiple of 7 इसका value निकाल देते हैं लेकिन हमसे question में पूछा क्या जा रहा है हमसे question में पूछा जा रहा है कि 5 का भी multiple हो सकता है 7 का भी multiple हो सकता है इसका probability आप बताए कि या तो multiple 5 का या तो 7 का तो यहां पर हम लोगों को क्या निकालना होगा तो सबसे पहले 5 के multiple का probability निकालना होगा फिर 7 के multiple का probability निकालना होगा और probability निकालने के दिर्मियान देखेंगे कि क्या कोई ऐसा element है जो दोनों में common है अगर common हो तो हम दूसरा formula अपलाए करेंगे जो भी common होगा उसका probability निकालके minus कर देंगे अगर common नहीं है तो directly पहले वाला का probability निकालके फिर दूसरे वाले के probability निकालके दोनों को add कर देंगे और combine probability आ जाएगा clear है I move आपको समझ पाया होगे एक और question है देखे question number second ये आपके जो भी doubt होगा वो और आपको अच्छे से clear कर देगा अच्छे से अच्छे से वही हो जाए और one से लेके 30 अब क्या पुचा जारा है probability निकालना है इसका probability निकालना है तो probability of being multiple of three or seven three का multiple है या फिर seven का multiple है आए इसका कितना probability है जब हम ball को निकाल रहे हैं तो अब आप देखेंगे सबसे पहले आपको अलग-अलग event में मान लेना है जैसे three और seven का पूचा जारा है combined probability या तो three से आओ या तो seven का तो आप पहले क्या करेंगे three का multiple होगा इसका probability निकाल लेंगे तो हम लोग कोई event मानते है या फिर जो भी आपको मानना है एए event कैसा है तो multiple of seven जो ball निकाला जारा है वो पहले three का निकाल लेते हैं अब तो multiple of three है तो अब आप मेरे को बताओ favorable event में क्या क्या value आ जाएगा तो आप क्या बोलेंगे three six nine twelve fifteen eighteen twenty one twenty four twenty seven thirty ये सारा क्या है ये सारा these all are the multiple of ये सारी आने से question A को थोड़ा सा help मिलेगा तो ये सारा क्या होगा favorable list के category में आ जाएगा अब आप मेरे को बताओ PA का value क्या हो जाएगा probability of event A that is probability of being multiple of three तो हम क्या देख रहे है कि favorable list के category में जो number आया उसको क्या value है तो आप बोलो कि one two three four five six seven eight nine ten total ten number of element का या event का in case of favorable event divided by total number of event in sample list कितना हो जाएगा 30 10 by 30 that is equal to 1 by 3 तो ये क्या हो गया ये किसका probability आया है तो 3 के multiple होने का probability लेकिन question में हमसे 3 के होने का probability नहीं पूछ रहा है 3 और 7 के होने का probability पूछ रहा है तो अगर ये probability है 3 के multiple होने का इसी तरीके से अब हम क्या करेंगे 7 के होने का probability निकालेंगे कोई event दूसरा भी माल लेते है multiple or seven अब आप मेरे को बताओ कि favorable list favorable event क्या क्या जाएंगे तो आप क्या बूलेंगे 7 14 21 28 यह सारा अगर आ गया जो हम पॉल को निकाल रहे है अगर उसमें 7 लिखा हुआ है 14 लिखा हुआ है 28 लिखा हुआ है 21 लिखा हुआ है तो यह सारा क्या होगा favorable list के category में आ गया क्योंकि यह सारू क्या है यह सारू multiple है seven के अब आप मेंडे को बता probability of B क्या हो जाएगा? that is 4 by 30 अब आप थोड़ा सा इस point को समझो कि मुझे यह नहीं पूछा था A probability होने का, A probability होने का बोलने का मतलब क्या? 3 के multiple होने का probability नहीं करने पूछा जा रहा था 7 के multiple होने का probability नहीं पूछा जा रहा था 3 और 7 दोनों के multiple होंगे किसी का भी हो सकता है 3 का भी हो गया तो काम चला देंगे 7 का भी हो गया तो काम चला लेंगे इसका पूछा जा रहा है कि 3 का multiple है या फिर 7 का multiple है इसका कितना probability होगा यह बता है तो हमने क्या पढ़ा है कि भाई साब P A और B is equal to P A plus P B लेकिन अब ध्यान से समझना है आपको यह तब होता जब कोई दोनों event में कोई common element नहीं आता अब आप थोड़ा ध्यान से देखो जो एक आप अगरिवल लिस्ट आपने दयार किया है क्या कोई ऐसा event नहीं है जो यहां पर भी आ रहा है जो B बाले में भी आ रहा है तो आप बोलेंगे यह सरी एक ऐसा element है जो कि दोनों में आ जा रहा है पतलत 21 यहां भी है 21 यहां भी है अब यह exclusive event नहीं हुआ क्योंकि हम क्या देख रहे हैं दोनों event में कोई एक common element आ जा रहा है अब क्या दरेंगे second वाला formula अपला second वाला formula क्या था P A plus P B minus probability of A intersection B तो अब आप बताओ A intersection B क्या हो जाएगा तो अगर A intersection B का probability निकालना चाहते हो तो basically A intersection B का value कितना है 1 21 सिर्फ A की common है clear है ना तो सिर्फ A की common है तो number of element in favorable list A की आएगा that is 21 हम क्या निकाल रहे है हम probability निकाल रहे है और probability का value क्या होता है number of element in favorable event by total number of element in sample space तो number of element तो favor तो A की करेगा 21 ही एक ऐसा है A intersection B में जो आ रहा है तो B A intersection B के value निकालने के तर्मिया number of event in favorable outcome भी तो यह की आएगा that is 21 आने से काम बनेगा तो 1 by 30 यह क्या हो गया A intersection B का value अब आप मेरे को बताओ कि P A intersection B का value निकाल गया तो आप formula अपना है देरेंगे P A or B is equal to P A plus P B minus P A union B यह क्या हो A intersection B यह क्या हो जाएगा P A का value कितना है तो आप क्या बोलेंगे 1 by 3 plus P B का value कितना है 4 by 30 minus P A intersection B probability of A intersection B कितना हो गया 1 by 30 तो अब आप थोड़ा से यह देखे calculation करने दर्मियां भी आपको थोड़ा से दिमागा रहना है आप addition theorem में generally simplify नहीं करेंगे क्योंकि direct answer आजाएगा यह क्या है 10 by 30 तो हम यहाँ पे लिखेंगे 10 by 30 अब देखेंगे base same आगया है तो ऐसे हम लेने का लखरा नहीं होगा हम direct यहाँ पे base में 30 लिखेंगे उपर में क्या हो जाएगा 10 plus 4 14 minus 1 by 30 that is 13 by 30 यह क्या हो गया that is the probability of multiple of 3 or 7 so I hope आप समझ पाया होंगे इन दोनों केस को आप समझ पाया होंगे that is the case of mutually exclusive and that is the case of when the events are not mutually exclusive तो आपको परिशान होना जैसे जैसे आप questions को बनाएगे आपको और concept को clear होते जाएगा but आपको एक काम जो बहुत ही धियान से करना है वो है question को लिखना और फिर question को लिखने के बाद थोड़ा सा समझना अपने आप से पूछना कि ये addition theorem का है या नहीं है अगर आप question को नहीं लिखोगे फिर कस्ट हो जाएगा फिर आपको थोड़ा सा बनाने में परिशानी हो सकता है हुआ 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 है इसे है चलिए नेक्स question पर आप टाइज 2 के questions को start करते हो यहां पर मैंने categorically divide कर दिया पहले question जहां पर mutually exclusive event है मतलब वहां पर आपको intersection बाला part नहीं दिया हुआ लेकिन examination में आपको ऐसे divide किया हुआ नहीं मिलेगा वहां पर आपको अपने आप से पूछना परेगा क्या कोई दोनों event में ऐसा common element आ रहा है या नहीं उस basis पर आपको formula को apply करना परेगा तो आपके लिए यहां पर तोड़ा सा relatively easy हो गया आपको यहां पर तोड़ा सा मैनज जैदा करना परेगा जैसे ही यह concept आपको और अच्छे तरीके से समझ में आप आए और examination में आपको कोई issue का सामना ना करना परेगा clear है ना तो चलिए question number हम लोग start करते हैं वहां से देखें क्या from a pack of 52 cards जैसे ही हम देखें तो हम क्या करेंगे सबसे पहले पहला लोगर question है टाइम 2 का जान से देखें जैसे ही हम लोगों को लिखा हुआ दिखा from a pack of 52 cards तो sample space में total जो value आएगा वो कितना होगा number of elements in sample space क्या हो जाएगा that is 52 बावन में से कोई भी आ सकता है clear है ना तो बावन है तो यहां पर लिखना थोड़ा सा मुस्किल हो जाएगा तो क्या क्या आएगा यह थोड़ा सा practically माइन में आपको सोचना होगा बावन कार्ड क्या क्या है इसके लिए याद रखना पड़ेगा कि एक king होता है एक queen होता है एक jack होता है चाल यह होगा basically फिर number किया जाता है और यह 13 13 13 13 total 52 होता है तो यह आपको यान रखना है तो हम क्या देखें कि number of element in sample space कितना हो गया? 52 अब आगे धियान से देखिए question क्या पुछा जा रहा है बहुत ही धियान से बारिकी से समझना है आपसे पुछा जा रहा है One card is drawn एक card को निकाला गया What is the chance of drawing a king or egg? धियान से देखिए और लग गया तो अभी क्या करना होगा? यह क्या होगया? यह addition theorem का question होगया Question आपसे पूछा गया कि find the probability of drawing a king or a egg तो आप क्या करेंगे? सबसे पहले एक event यह मान लेजिए card drawn is king अब आप मेरे को बताएं कि PA का value क्या हो जाएगा तो कितना king होता है total 52 card में तो आप बोलेंगे search is 4 होता है तो PA का value कितना हो जाएगा? 4 by 52 लिया है ना? अब question हमसे क्या पुछा जा रहा था? Drawing, probability of drawing a king or egg तो हमने क्या किया? King आने का probability निकाला clear है ना? अब क्या करते हैं इसी तरीके से एक और event भी मानते है और इसमें मानते है card drawn is है जो card को draw किया जा रहा है वो 1 है अब आप मेरे को बताओ कि ये card B आने का probability क्या हो जाएगा? तो टोटल इसका कितने होते हैं 52 cards में तो आप बोलेंगे सर्फ 52 cards में 4,1 होते है तो probability of getting card B क्या हो जाएगा? 4 by 52 अब आप मेरे को बताओ क्या question ये पुछा गया था probability of drawing a card of egg और king king और egg आने का probability कितना है? तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका formula क्या हो जाएगा? PA plus PB PA का value कितना है? 4 by 52 इसी तरीके से PB का value क्या है? 4 by 52 That is 8 by 52 और final answer को आप से simplify कर सकते हैं ये PA और V का value आगया तो ये क्या हो जाएगा? 8 by 13 अब आप बोलोगे सर यहाँ पर आपने minus क्यों नहीं किया? तो मैं आपसे पूछूँँगा क्या कुई ऐसा card B जो कि Ika B और King B क्योंकि दोनों तो अलग-अलग card मैंने आपको क्या बोला था? कि total 13 cards में distribution जो होता है क्या क्या होता? एक card King का होता, एक card Wing का होता एक card Jack का होता, एक card Act का होता तो ये जो King वाला card है और ये जो Act वाला card है वो दोनों अलग है ऐसा नहीं हो सकता कि एक King वाले में भी एक Act वाला आ रहा है मतलब कोई common element A और B में नहीं आ रहा है तो अगर नहीं आ रहा तो P A intersection B फिर कहां से आपको माइनस करेंगे अगर A intersection B common ही नहीं निकला तो उसका probability कहां से निकालेंगे और कहां से माइनस करेंगे क्लिए रहना आई होप आप कुछ समझ पाया होंगे चलिए नेक्स्ट कुर्शन पर मूव करते हैं चलिए नेक्स्ट कुर्शन पर तो क्या बोलता है आप से कुछा गया है कि भाई साब आप मेरे को यह probability बताओ कि अगर एक कार्ड को निकाला जा रहा है वो या तो King of Heart है वो जो कार्ड है King है किसका तो Heart वाले का Heart जो होता है तेरे कार्ड पर Heart का सिर्भ बना होता है तो उन तेरे कार्ड में से एक होगा जो कि King वाला होगा उसमें राजा का सिर्भ बना होगा और उपर में Heart वाला होगा तो आपसे question क्या पुछा है कि यह जो कार्ड निकाला जा रहा हो वो King of Heart है और Queen of Diamond है इसका probability आप बताओ तो आप मेरे को यह बताएए जैसे ही आप देखे कि और अलग गया है मतलब combined probability निकालना होगा PA प्लस PB तो हम लोग फिर से A मानते हैं King of Heart तो आप मेरे को बताओ PA का value कितना हो जाएगा तो आप बोलेंगे कि Sir King of Heart तो आप ध्यान से याद कीजे King of Heart सिर्फ एक होगा अगर King बोला जाता तो टूटल 52 कार्ट में 4 Kings होते हैं तो अगर सिर्फ Kings बोला जाता तो favorable outcome के case में 4 हो जाता कि कोई भी आ जाए तो बात बन जाता लेकिन question में हमसे क्या पूछा जा रहा है King of Heart Heart का King आने का सिर्फ 3rd का King आएगा तभी बात बनेगा मतलब favorable outcome में कितना case होगा सिर्फ एक case तो 1 by total सिर्फ में कितना case होगा 52 तो पीए का value आ गया 1 by 52 अब थोड़ा सा आपको calculation थोड़ा सा यह होना सरे है जैसे ही आपको card गोला तो चैंबल सिर्फ में 52 cards होगा आप उन 52 को सोचके आप favorable number का निकाल पाओ यह थोड़ा सा आपको करना परेगा इसने work करना परेगा clear है ना और यह आप कहां से कर सकते हो तो जो second video जहांकर मैंने आपको basically इसके बारे में discuss किया है outcomes के बारे में वहां से आप इसको थोड़ा सा work करके easy कर सकते हो तो देखें यह क्या हो कि इसी तरीके से B outcome मानते हैं अभी क्या है queen of diamond फिर से भाई बार queen अगर कुछ आ जाता तो भाई साब मेरा total favorable list में 4 आ जाता किसी का भी queen आ जाए queen of diamond आ जाए queen of heart आ जाए queen of club आ जाए total favorable list में basically 4 हो जाता लेकिन क्या पुछ रहा है queen किसकी होनी चाहिए diamond की होनी चाहिए तो favorable list में तभी बात बनेगा जब वो कार्ड queen of diamond होगा बतलब total 52 case में सिर्फ ऐसा case आने से ही favorable list का बात बनेगा clear है न तो probability of B क्या हो जाएगा probability of B is equal to 1 by 52 अब आप खुद सोचेंगे क्या A और B में कुछ ऐसा है जो कि common है queen of diamond तो अपना अलग है दून में और ये भी कहा है ये भी बोल्ड है वाइसा वाइसा वाइक किंग है तोड़ासा मेरा भी अलग value है हम क्यों जाए तेरे पास मतलब कुछ ऐसा नहीं है queen of diamond खुद एक है king of heart खुद एक है और तोनों पर भी कुछ common नहीं आ रहा तो इन दोनों का combined probability क्या हो जाएगा PA और B is equal to PA plus PB अब आप बता तो PA का value कितना है 1 by 52 PB का value कितना है 1 by 52 2 by 52 that is 1 by 26 this is the probability of card of being king of heart or queen of diamond clear है न चले नेक्स कुशन के आप लोग मुव करते है question number 3 अज थोड़ा सा class लंबा चलेगा जो कि मैं चाहता हूँ ये continue रहे जिससे आपको और अच्छे से समझ में आप आए अगर बीच में छोड़ दिया जाए तो थोड़ा सा आपको issue हो सकता है फिर आपको discontinuity हो सकता है देखे question number 3 पूछा जा रहा है ना throw of two dice find the chance of getting either two or eight or twelve मतलब ये एक level up है इसको और ज्यादा ये चड़ा है ये क्या किया तीन event का probability आपको निकालने बोल रहा है तीनों event का combined probability निकालने बोल रहा है ये आपको बोल रहा है कि sum 2 आया हो इसका probability बताओ और sum 8 आया हो इसका probability बताओ और sum 12 आया हो मतलब या तो sum 2 होगा तो भी मेरे को issue नहीं है या तो sum 8 हो तो भी issue नहीं है या तो sum 12 हो तो भी issue नहीं है इन तीनों का combined probability हम लोगों को निकालना है अब जैसे ही बोला two dice are thrown तो हम लोगों को sample space लिखना है sample space क्या हो जाएगा total 36 और क्या क्या होगा 1 1 1 2 इसी तर इसे 1 6 fed 2 1 2 2 इसी तर इसे 2 6 3 1 3 2 इसी तर इसे 3 6 4 1 4 2 इसी तरीके से 4 6 last वाला इसके बीच में बहुत सारे आ रहे है मैं छोड़ रहा हूं क्योंकि अब आप थोड़ा सा experience हो गया है मैं ऐसा assume करके चल रहा हूं clear है न 5 1 5 2 5 6 6 1 6 2 6 6 अब हमसे question में क्या पूछा जा रहा है probability of dating sum of 2 or 8 or 12 तो सबसे पहले हम लोग 8 event यह मानते है जो कि क्या है sum of sum is 2 जिसमें sum जो आ रहा है वो 2 आ रहा है दोनों dice के जो number आ रहा है इस दोनों को add करने से sum 2 आ जा जा रहा है अब इसी तरीके से माने है क्या event b sum is 8 और event c sum is 12 अब आप मेरे को बताओ pa का value क्या होगा sum 2 i इसका कितना probability होगा तो आप देखे 1 plus 1 6 plus 1 7 मतलब हो सकता है तो देखते हैं किस case में हो रहा है तो 1 plus 1 यह एक ऐसा case है जवा पर आने अगर यह combination आ गया दोनों dice में तो sum 2 आ जाएगा तो यह case हो गया और देखते हैं अब देखिए आपको sum 2 तो आप देखेंगे 2 plus 3 इसका दूसरे वाले में 3 basic है सबसे कम 3 आ रहा है highest 8 आ रहा है मतलग दूसरे वाल तीसरा चौता पाचमा छटा यह पाचों में कोई यह ऐसा combination नहीं होगा जिसके आने से sum 2 आ है क्यों? क्योंकि इस पाचों में basic जो value आ रहा है sum जो आ रहा है दोनों dice का वो कितना आ रहा है 3, 4, 5, 6, 7 clear है न? तो मेरे को favorable outcome पूरे list में सिर्फ एक आया है क्या है? 1, 1 जब आ रहा है तो अगर मैं आपसे पूछू कि sum 2 आने का probability आप बता हो तो आप क्या बोलेंगे? किस तर? एक favorable list में का टैक्वी में आ रहा है सिर्फ एक value ऐसा है जिसके आने से sum 2 आ रहा है और total outcome sample space में कितना है? 36 तो PA का value कितना हो जाएगा? 1 by 36 इसी तरीके से PB का value क्या हो जाएगा? तो आप क्या बोलेंगे? Sum 8 आना चाहिए तो अब आप खुद calculate करेंगे अब आपको लिखना नहीं है बच्चों के जैसे कि 1, 1 है आपको देखना है सोचना है थोड़ा सा आप देखिए 6 plus 1, 7 मतलब यहां पर नहीं आएगा क्योंकि इसका highest वाला ही 7 है 8 हम कुछ आएगे अब 2 plus 6, 8 आ जा रहा है मतलब यहां पर 1 case तो है जो की मेरा काम बना देगा question को favorable कर रहा है तो एक यहां पर favorable case आ गया 6 plus 3, 9 तो favorable case यहां भी होगा क्योंकि 9 highest 9 है मतलब कहीं न कहीं 8 तो जरूर चिपा होगा तो ध्यान से देखिए clear है ना तो हम आ लेते हैं एक यहां पर 8 इसका होगा 3, 5 यहां पर है तो एक यह होगा इसी तारीपे से 6 plus 4, 10 कहीं न कहीं तो 8 चिपा होगा 10 होगा यहां सम 5 9 होगा तो 8 की इस यह भी होगा इसी तरह यह लेह से 6 plus 6 12 यहां वाला का सम 10 होगा यहां वाला का ना consig 9 वाला जो आया वोगा उसका सम 8 होगा और वो एक हो हुआ तो देखें टोटल फैबरेबल किस्ट का कितना वैल्यू है वान चू थ्री फोर फाइल इसमें भी होंगे बैसिकली फोर फोर वाला किस्ट उसका मिसम ही क्या है तो देखो आपको पांच फैबरेबल किस्ट बाले में आ जा रहा है कितने हो जाएंगे पांच मुझे नहीं अबतार लिखना चाहिए क्योंकि पता नहीं चल रहा है कि आपको समझ में आ रहा है क्या मुझे केस लिखने का रिख्वार्मेंट है कि 351 केस हो गया 261 केस हो गया ऐसे पांचों को लिखना चाहिए या ने क्या राएक प्रवाबिल्टी निकालना चाहिए या ने कुछ ऐसे बात हैं जो मेरे को समझ में नहीं आ रही है तो आपको थोड़ा सा अगर आपको डाउट होता है ऐसे इंडिविज्वल परस्पेक्टिव तो आपको मैसेज करके क्लियर कर लेना है ठीक है ना तो आप बताओ बीवी का वैल्यू क्या हो जाएगा पाइब टोटल फैब्रेबल केस है आउट अफ थर्टि इस तो प्रवाबिटी ऑफ फीज़ फाइच इशा इसी तरीके से प्रवाबिटी ऑफ सी क्या हो जाएगा तो सम त्वेल्ट आप ध्यान से देखो सम 12 कितने में आ सकता है तो 6 plus 5 11 यहां पे तो सम नहीं आएगा 4 plus 6 10 यहां पे highest 10 आ रहा है तो 12 आने का बाद ही नहीं है इसी तरीके से आप देखेंगे सिर्फ एक ऐसा वैल्यू है 6 6 जहां पे सम 12 आएगा इसके बाद और कोई केस नहीं है पतलब फैपरिबल आउटकम एक है तो प्रॉबैबरिटी ओफ सी क्या हो जाएगा 1 by 36 अब हम से पूछा क्या है प्रॉबैबरिटी ना तो एक का पूछा है ना तो बी का पूछा है ना तो सी का पूछा है हम लोगों यह क्या है पूछा जारा है क्योंकि और कुछ ऐसा नहीं है नंबर तो अलग है वाई साब if clear ना जिसका सम 2 आ रहा हुँ है वो नहीं हो सकता है कि क्यों सम्तक्राणियों तो सब PA plus PB plus PC और इसके value को अगो add करके calculate कर लेंगे that is 1 by 36 5 by 36 plus 1 by 36 क्या हो जाएगा 5 plus 1 6 6 plus 1 7 7 by 36 so this is the correct answer देखे आपना पूरा courses आपको कर रहा है कि आपको अच्छी तरीके से समझा पाऊं but हो सकता है due to lack of communication आपको पूछ और आपको problem आदा हो तो आपको कहीं परिसानी और आओ मैं एकसेप्ट करता हूँ but clear आपी को बढ़ना है clear है ना तो आपको पूछने ना आपको पूछने ना आपको कुछ ऐसे लाओ ना रहे हैं तो कुछन नंबर फोर पर मूफ करते हैं या फिर आज ही नहीं तर छोड़ते हैं एक क्लास और लगेगा और उस क्लास में कोसिस करेंगे कि टोटल और इसमें कोशन कितना बचा हुआ है अब लोगों को यह सौल हो जाए नेक्स क्लास में और अभी से जो क्लास होगा वह तोड़ा सा आपका लंबा होगा क्योंकि आपका टाइम बहुत कम बचा हुआ है और आपको करना परेगा आपके पास और कोई आप्शन नहीं तो आपको इतना देख क्लास करना है और जो भी डाउट आ रहा है आपको बूशन नहीं को उससे क्लिया जाएगा कि लास 45-50 उससे जादा ना हो ले रहा है ना तो चलिए आज हम लोग यहीं तक रहने लेते हैं फिर मिलते हैं नेक्स क्लास में तब तक अपना क्यार रटी और अच्छे से लेगे